जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CGL 2022 की कट ऑफ को लेकर के। जैसा कि आपको पता है SSC CGL 2022 में जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसकी आंसर की आ चुकी है। अब यहाँ पे हम आंसर की को आने के बाद यहाँ पे मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ। बिल्कुल 100% सही और सटीक कट ऑफ आपको बताई जाएगी। तो अगर आपने SSC CGL 2022 का एग्ज़ाम दिया है तो आप इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक अवश्य देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहता हूं कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब सबसे पहले दोस्तों हम अटेंडेंस देख लेते हैं, पिछले साल कितनी अटेंडेंस रही थी। यहाँ पे 2019 में आप देखेंगे तो 45% रही थी, 2020 में देखेंगे तो 32% रही और 2021 में आपको 37% देखने को मिली। इसी हिसाब से यहाँ पे आप वैकेंसी को देख सकते हैं, कितनी वैकेंसी है, टोटल कितने कैंडिडेट ने अप्लाई किया है और कितने कैंडिडेट यहाँ पे एग्ज़ाम देने पहुँचे हैं। लगभग 40% कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिए हैं हर साल। और यहाँ पे जो 2022 में टोटल फॉर्म अप्लाई हुए थे वो हुए थे 33 लाख। तो यहाँ पे 33 लाख जो है फॉर्म अप्लाई हुए थे और यहाँ पे देखा जाए तो 14 से 15 लाख कैंडिडेट ने इसका जो है एग्ज़ाम दिया होगा। इससे ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पे एग्ज़ाम देने नहीं पहुँचे हैं। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप कट ऑफ को देख सकते हैं। यहाँ पे 2018 की, 19 की, 20 की और 21 की कट ऑफ है। पहले आप इसको देख लीजिए, अनरिजर्व की कट ऑफ यहाँ पे आपको दी गई है, क्या क्या कट ऑफ गई है। इसके बाद ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी, यहाँ पे आपको सभी कैटेगरी की कट ऑफ देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ को यहाँ पर जो है वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हैं। हर साल आपको ऐसा नहीं है कि कट ऑफ बढ़ती हुई दिखाई देगी। यहाँ पे आप देखेंगे तो ओबीसी में अगर आप देखेंगे तो 2018 में 131 गई थी, यहाँ पे 2019 में 135, 20 में 119 और 21 में 117, यानी कि कट ऑफ घट रही है लगातार। ऐसा यहाँ पे आप देखेंगे ईडब्ल्यूएस में भी कट ऑफ घटी है। एससी की देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कट ऑफ जो है घटी हुई देखने को मिलेगी। इंक्रीमेंट यहाँ पे नहीं हुआ है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पे भी कट ऑफ जो है डिक्रीज़ हुई है। तो हर कैटेगरी में यहाँ पे हर साल जो है कट ऑफ tier 1 की जो है डिक्रीज़ हुई है। अब इस बार कट ऑफ कम क्यों जाएगा ये मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो कंपटीशन कम होगा क्योंकि बहुत कम बच्चों ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है, साथ ही साथ वैकेंसी भी ज़्यादा है और पैटर्न में बदलाव, ये तीन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं इस बार कट ऑफ होने के। सबसे पहला है कंपटीशन कम होना है, वैकेंसी भी ज़्यादा है, पैटर्न में चेंजेस।
कंपटीशन की अगर ना देखा जाए तो ये दो जो फैक्टर हैं, ये दो पॉइंट जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इस बार कट ऑफ कम जाने के। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे कट ऑफ को देख लेते हैं। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ऐसा नहीं है बिल्कुल इक्वेट मतलब कि यही कट ऑफ जाएगी, लेकिन इसी के आसपास होगी। जनरल में देखा जाए तो 120 से 125, ओबीसी में 110 से 115 और ईडब्ल्यूएस में 103 से 108, एससी में चौरानवे से निन्यानवे और एसटी कैटेगरी की सतासी से इक्यानवे के बीच की कट ऑफ होने वाली है। दोस्तों ये थी एसएससी सीजीएल की कट ऑफ जो कि मैंने आपको बताई है। इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.